नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस खास कार्यक्रम में जो आधारित है कानाफूसी, गपशप और चर्चाओं पर। तो बहुत सारी खबरें हैं, चलिए शुरू करते हैं Power Center. Power Center में आज बात एक ऐसी खबर की जिसकी वजह से ब्यूरोक्रेसी में बड़ी अफवाह उड़ गई। मामला यह है कि पिछले दिनों कई जिलों के डीएम बदले गए, उसमें ये चर्चा चल पड़ी कि लखनऊ के डीएम सूरपाल गंगवार को भी हटा दिया गया है। अब आधी रात का मामला था, जिसका तबादला हुआ उसको पता ही नहीं था। अब सोने के टाइम पे खबर आई, रात भर नींद नहीं, जागरण करना पड़ा। सूरपाल गंगवार तो नहीं बदले, लेकिन उनकी जगह एक नाम आया चंद्र प्रकाश सिंह का, बुलंदशहर के डीएम का, कि वो लखनऊ के नए डीएम बना दिए गए हैं। अब चंद्र प्रकाश सिंह बुलंदशहर में डीएम हैं, जब वो लखनऊ के राजधानी के डीएम बनाए गए स्टेट की, तो फिर उनको बधाइयों का तांता लग गया भाई, उनको फोन पर उस पर तमाम सारी शुभकामनाएं आने लगी, स्वागत होने लगा। लेकिन सवेरा होते होते ये सपना टूट गया और जो लखनऊ को डीएम की हटाने की अफवाह थी उस पर उल्टे सरकार नाराज भी हो गई। अब बात आई कि यह मामला लीक कहां से हुआ, इसको लेकर नियुक्ति विभाग के प्रमुख सचिव एम देवराज छानबीन कर रहे हैं। उलझे हैं कि मामला उनके डिपार्टमेंट से लीक किया गया या बुलंदशहर से लीक हो गया, कैसे हुआ, ये गलत खबर किसने फैलाई, घर का भेदी कौन है, इस पर काफ़ी नियुक्ति विभाग में छानबीन चल रही है। अब दूसरी ओर जो बुलंदशहर के डीएम चंद्र प्रकाश सिंह, जब सवेरे उनको जानकारी तो चुप्पी मार के बैठ गए कि पता लगा कि लखनऊ तक तो पहुंचेंगे नहीं, जो है यहू न छिन जाए, तो इसको पहले बचाओ। तो इस सब बचाने के चक्कर में ये मामले को अभी मिट्टी के नीचे दबा दिया गया है, लेकिन अंदर अंदर आग सुलग रही है और आने वाले दिनों में नियुक्ति विभाग में देवराज कोई बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। लखनऊ के साथ साथ भाई उमेश प्रताप सिंह जो शाहजहांपुर के डीएम हैं वो भी हटाए गए। यह हुआ कि भाई खन्ना जी के जिले में लंबे समय से डीएम थे, पौने तीन साल लगभग उनको हो गया था। ऐसा क्या हो गया कि उमेश प्रताप सिंह को हटा दिया गया। फिर जानकारों ने यह बताया कि शाहजहांपुर में डीएम और एसपी आपस में एकदम भिड़ंत की नौबत आ गई थी, इसके चलते वहां पर दोनों को हटाया गया।
और मामला बहुत मामूली सा था कि भाई कुछ जानकारी जिलाधिकारी के तौर पर उन्होंने एसपी से मांगी थी, लेकिन शासन तक जब ये बात पहुंची तो फिर आजकल पुलिस महकमा थोड़ा हावी है, तो उसने इस बात पर भी ऐतराज़ जताया और ये माना कि भाई ये एक दूसरे काम में हस्तक्षेप हो रहा है। उमेश प्रताप सिंह थोड़ा अक्खड़ स्वभाव के अफसर, थोड़ा तेज तर्रार ज़्यादा माने जाते हैं। अब सरकार चाहती तो उनको हटाकर उनको दूसरे जिले में भी पोस्ट कर सकती थी, लेकिन शायद पुलिसिया दबाव के चलते और मामला बराबर का दिखाने के नाते डीएम को भी शासन में किनारे करा लगा दिया गया। एसपी को सरकार पहले ही हटा दी थी, तो इस वजह से इन दोनों अफसरों को, उमेश सिंह को और एसपी को जिला छोड़ना पड़ा है। अब तीसरा मामला आगरा के डीएम भानु गोस्वामी का है। भानु गोस्वामी और लखनऊ के डीएम, ये दोनों सूरपाल गंगवार, ये सब 2009 बैच के हैं। ये जनवरी में सचिव रैंक में प्रमोशन है इनका, हो जाएंगे। लेकिन देवराज साहब के ऊपर ऐसा दबाव पड़ा कि गंगवार को छोड़ दिया और भानु गोस्वामी को तीन महीना पहले ही जिलाधिकारी पद से हटा के प्रभारी राहत आयुक्त बनाकर लखनऊ भेज दिया। अब ये कैसे हो गया भाई? जब सब बने हैं तो तीन महीने बाद भानु गोस्वामी भी सचिव बन जाते, तब डीएम जिले से हटाते उनको आगरा से। ऐसी क्या नाराजगी थी कि उनको आगरा से तीन महीना पहले ही हटा दिया? थोड़ा और सम्मान से आते, काम तो चल ही रहा था, बाढ़ भी आई थी, ट्रैक्टर से गांव गरीब तक पहुंचे भी, भानु ने अपनी छवि भी अच्छी बनाई। और जब बीडीओ से झगड़ा हुआ तब तो सरकार ने साथ दिया, और जब वक्त आया सम्मान से विदाई लेने का तो दो तीन महीना पहले ही कहा कि चलो लखनऊ काम करो, अफसरों की बड़ी कमी है। सरकार चाहती तो उनको तीन महीने बाद भी ये पद दे सकती थी, लेकिन ऊपर जो बैठे अफसर हैं, शासन के जो गणित है वो इतना उलझा रहता है कि आगरा के डीएम को अपना पद छोड़ना पड़ा। तो ये कई सारी ऐसे तिकड़म और कहानियां चलती हैं जिनको लखनऊ में बैठे बहुत सारे अफसर और लखनऊ के बाहर के लोग भी समझ नहीं पाते कि किसने किसका काम लगा दिया और कौन किसको कहाँ खिसका दे रहा है। अब बात एक ऐसी खबर की जिसको आप ये कह सकते हैं कि चिराग तले अंधेरा है।
बात पश्चिमी UTTAR PRADESH की है, मेरठ जिले की है। जब विधानसभा के चुनाव 2022 में हो रहे थे, चुनाव प्रचार चल रहा था, तो मेरठ में एक जगह है सोतीगंज इलाका। सोतीगंज इलाका वो है जिसको BJP ने अपने भाषणों में बहुत बड़ा मुद्दा बनाया था, क्योंकि इस इलाके में पूरे एनसीआर से, विभिन्न राज्यों से वाहन चोरी करके, लूट करके लाए जाते हैं और यहाँ पर वो काट के बेचे जाते हैं। वाहनों की अवैध कटान होती है। आप इसको वाहनों का स्लाटर हाउस भी कह सकते हैं, क्योंकि एनसीआर में एक बहुत बड़ा केंद्र बना हुआ था। सोतीगंज इलाका भाजपा सरकार को काफी वोट दिला गया और इसी वजह से उसको बंद कर दिया गया। लेकिन मेरठ में एक सोतीगंज बंद हुआ तो आसपास कई जिलों में कई सोतीगंज खुल गए। हैरत की बात यह है कि BJP ने सोतीगंज में इस अवैध काम को बंद कराकर काफी वाहवाही लूटी थी, लेकिन अगल-बगल के जिलों में जब खुलासा हुआ तो वो चुप्पी मारे बैठी है। उल्टे खुलासा करने वालों और लेटर सार्वजनिक होने वालों पर वो नाराज है कि ऐसा क्यों किया गया। मामला आज आपके सामने है बुलंदशहर के खुर्जा देहात थाने का, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में गाड़ियों की कटान का मामला सामने आया। आप कह सकते हैं कि एक तरह से अवैध फैक्ट्री गाड़ियों के कटान की चल रही थी, जिसमें सैकड़ों वाहन बरामद हुए, लगभग हजार के लगभग। ये वाहन चोरी और लूट के लाए गए थे मेरठ, एनसीआर, दिल्ली, राजस्थान और आसपास के राज्यों से। पांच मिनट में इन पूरे वाहनों को काटकर पुर्जा पुर्जा अलग कर दिया जाता है। आप अपनी गाड़ी को पहचान भी नहीं पाएंगे। कई गाड़ियां तो ऐसी खड़ी मिली हैं उस गोदाम में जिन पर कारों पर मोटरसाइकिल और स्कूटर के नंबर मिले हैं। तो साफ है कि काफी बड़ी संख्या में काम होता था। थाने के प्रभारी राहुल चौधरी थे, जो काफी लंबे समय तक इस कटान के लाभार्थी माने जाते हैं। उनके संरक्षण में यह धंधा काफी फला फूला, जिसके चलते लाखों करोड़ों रुपया लोग पुलिस वाले बनाकर निकल गए। लेकिन मामला तब पकड़ा गया जब मेरठ के एडीजी डीके ठाकुर ने इस मामले में एक चिट्ठी लिखी बुलंदशहर के एसएसपी श्लोक कुमार को, क्योंकि ये थाने के पास ही 500 मीटर की दूरी पर कटान हो रही थी, तो एडीजी ने कहा कि भाई ये थाने के बगल में इतना बड़ा अपराध हो रहा है और पुलिस को पता नहीं है, ये कौन सी मॉनिटरिंग की व्यवस्था है।
हालांकि एडीजी की चिट्ठी के बाद भी ज़्यादा कोई कार्रवाई नहीं हुई, सिर्फ दो पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया है और मामले की जांच एसपी स्तर के अधिकारी को सौंपी गई है। आप ये कह सकते हैं कि ये पूरा मामला ठंडा बस्ते के हवाले है। चूंकि श्लोक कुमार के जिले में मामला हो रहा था, बात लखनऊ तक पहुंची। मुख्यमंत्री की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग थी पिछले हफ्ते। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अफसरों ने कहा कि भाई इतना बड़ा स्लाटर हाउस पकड़ा पकड़ा, लेकिन ये बताओ कि एडीजी की चिट्ठी कैसे लीक हो गई बाहर। लोग कार्रवाई से पहले अफसर मीडिया को दे देते हैं चिट्ठी पत्री और इससे सरकार की बदनामी होती है। तो देखिए कितनी हंसने वाली बात है कि जब चोरी जो पकड़ ले और चोरी की ओर इशारा करे तो चोरी पर और चोर को पर कार्रवाई के बजाय चोरी बताने वाले पर ही उंगली उठाई जाने लगती है। हालांकि ये बात लोग जानते हैं कि बुलंदशहर के एसएसपी श्लोक कुमार की छवि एक अच्छे और ईमानदार अफसर के तौर पर है, लेकिन उनके जिले के एक थाने के बगल में इस तरह की घटना पर कार्रवाई ना होना ये दर्शाता है कि शायद चिट्ठी वायरल होने की वजह से दिल्ली और मेरठ के बीच कनेक्शन थोड़ा गड़बड़ा गया है और इसी वजह से एसएसपी को ये मौका दिया गया कि पूरी जांच पड़ताल होने से पहले कोई कार्रवाई मत करना। लेकिन आप देखिए कि जो सरकार भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की बात करती है, बुलंदशहर के नए सोतीगंज पर अभी तक किसी बड़ों बड़े पर कोई कार्रवाई नहीं की है, जबकि थाने के बगल कोई काम होगा और लाखों रुपए की रोज कमाई होगी तो स्वाभाविक है कि थाना अध्यक्ष, सीओ, एडिशनल सबको जानकारी होगी। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्या इस मामले में कोई नया एंगल निकल आया है अफसरों की टसन का? यह सब बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। फिलहाल कार्रवाई आज नहीं तो कल होगी। जांच रिपोर्ट कितने दिनों तक दबाई जाएगी, सच्चाई खुद ब खुद सामने आएगी। खबर सियासत से जुड़ी है, सत्ता पक्ष और विपक्ष के अंतर को दिखाती है, क्योंकि अगर आप सत्ताधारी दल के विधायक हैं तो आपकी बहुत सारी गलतियां माफ हो जाएंगी और अगर आप विपक्ष के विधायक हैं तो चींटी मारने पर भी आपको जेल हो सकती है। यूपी के विधायकों की कुछ अजब हाल है। पिछले दिनों यह तस्वीर आपको देखने को मिली है जिसमें सत्ता से जुड़ी हुई विधायक दबंगई करती नजर आ रही हैं और उनकी इस दबंगई को जायज माना गया। मामला लखीमपुर खीरी का है। विरोध करने पर Samajwadi Party के कार्यकर्ताओं और नेताओं पर लाठियां भी बरसाई गईं।
दूसरा मामला भदोही से Samajwadi Party के विधायक जाहिद बेग का है, जिनके घर में नौकरानी द्वारा आत्महत्या करने पर, जो कि नाबालिग बताई जाती है, उस मामले में उनकी पत्नी, बेटा और विधायक खुद फंस गए। इटावा में भी एक रेल की हरी झंडी दिखाते समय विधायक को ऐसा धक्का लगा कि पटरी गिर गई। ये तो कहो ट्रेन नहीं चल रही थी, नहीं सरिता भदौरिया के साथ कुछ भी हो सकता था। तो ये तीन नाम आपके सामने हैं, जहां पर भाजपा की श्रीनगर लखीमपुर से विधायक मंजू त्यागी का मामला है और भदोही से Samajwadi Party के विधायक जाहिद बेग का मामला है और सरिता भदौरिया का मामला है। मंजू त्यागी काफ़ी तेज तर्रार विधायकों में उनकी गिनती होने लगी है। अभी चीनी गन्ना समिति के जो चुनाव चल रहे थे उसमें उन्होंने जो लोग नामांकन करने आए थे उनका नामांकन का पर्चा वो एसडीएम के सामने छीन ले गई। इसके पहले वो फूल बेहड़ के थाना अध्यक्ष विद्याराम के साथ उनका एक ऑडियो दो तीन साल पहले वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने जूते से मारने की बात कही थी। विधायक खुलेआम पर्चा छीन कर ले जा रही हैं और प्रशासन मुंह ताक रहा है। अब इससे ज़्यादा और क्या चाहिए अपनी सरकार में। दूसरी ओर झंडी दिखाने के चक्कर में भाजपा नेताओं के धक्का धुक्की में विधायक ट्रेन की पटरी पर आ गई। ट्रेन रुकी हुई थी वंदे भारत, चूंकि बहुत ड्रीम प्रोजेक्ट है मोदी सरकार का, लिहाजा विधायक जी की जान बच गई। लेकिन जो हालात हैं वो सब विधायकों के लिए एक समान नहीं है। जाहिद बेग इस समय ताज़ा मामले में फंसे हैं। उनके घर पर काम करने वाली एक नौकरानी, उसकी आत्महत्या कर ली उसने, और उसके इस आत्महत्या के मामले में उनके बेटे और विधायक जाहिद बेग दोनों जेल जा चुके हैं। अभी उनकी पत्नी को पुलिस ढूंढ रही है। ये तो कहिए कि बुलडोजर पर सुप्रीम कोर्ट ने एक नया कानून बना दिया, जिसकी वजह से जाहिद बेग इतनी राहत की सांस ले सकते हैं, नहीं तो अब तक शायद उनका घर भी ढहाया जा चुका होता। तो एक आत्महत्या के चलते पूरा परिवार विधायक का जेल चला गया है, एक कगार पे है। दूसरी ओर विधायक जूता मारने से लेके नामांकन के पर्चे उठा जा, ले जाने तक की तस्वीर है, लेकिन उसका विरोध करने पर लाठियां उल्टे समाजवादियों को मिली हैं। सत्ता का ये हमेशा एक चरित्र रहा है, विपक्ष के प्रति वो हमेशा कठोर रही है। खासतौर से भाजपा सरकार चुनावों के मामले में कभी भी कोई बात आती है तो लखीमपुर वैसे भी काफ़ी नाम कमाता रहा है। पहले उसने क्षेत्र पंचायत के चुनाव में भी कमाया था बाल ब्लॉक प्रमुखी में, जहां कपड़े तक उतर गए थे। अब देखिए गन्ना समिति के चुनाव में तो भाजपा की महिला विधायक भी किसी से कम नहीं है। भले लोग Samajwadi Party में गुंडों की बात करते हो और दबंगई की बात करते हो, लेकिन ये जो तस्वीरें दिखी आपने मंजू त्यागी की, ये भी अपने आप में बहुत बाहुबल का प्रतीक है, कोई मामूली बात नहीं है। और सत्ता में रहने पे ये सब ताकत आती जाती है, ये समय का अंतर है। और इस अंतर को पहले बरेली में पेट्रोल पंप गिराए जाने वाले विधायक ने पहले समझा, फिर कानपुर में सीसामऊ वाले विधायक ने समझा, और अब जाहिद बेग पर आकर अभी ये मामला रुका है। अभी देखिए और कितना आगे जाएगा, कहाँ कहाँ। अब बात योगी सरकार के एक सबसे चर्चित मंत्री की, क्योंकि उनके बयान बड़ी सुर्खियां पाते हैं टीवी से लेकर सोशल मीडिया तक। उनका बड़ा जलवा है इस मामले में। लेकिन मंत्री जी इन दिनों कुछ पीड़ित हैं, क्योंकि वो सहयोगी दल में हैं और बड़े भारी भरकम महकमा उनको दिया गया था और उनसे कहा गया कि भाई आप अब पूरा एक छत्र राज है आपका और बढ़िया विभाग पंचायती राज और अल्पसंख्यक मिला है, अब आप मस्त रहो और भाजपा का साथ दो। पूरे दमखम के साथ वो जुट गए। उनके बयान सोशल मीडिया में लाखों लाख व्यू आते हैं, वो काफ़ी अपनी अहमियत को महसूस करते हैं, लेकिन उनकी अहमियत को सरकार के अफसर नहीं महसूस करते, न मानते हैं। ओम प्रकाश राजभर बेबाक जरूर हैं, लेकिन अफसरों पर उनका वो दबाव नहीं चल पा रहा है। अब सब तो छोड़ो, अपने विभाग के प्रमुख सचिव से वो एसीएस से थोड़ा दुखी हैं। भाजपा ने उनको सम्मान तो पूरा दे दिया, लेकिन काम करने के मामले में उनके हाथ थोड़े तंग कर दिए। मंत्रालय भारी भरकम है, कल्याण का भी काम है मुस्लिमों के। इतना सब पाकर भी जब दिल में दर्द हो तो चेहरे पर खुशी कैसे आएगी। उनकी परेशानी का कारण उनके विभाग के प्रमुख सचिव एसीएस रैंक के अफसर नरेंद्र भूषण है। ये एक तरह से शीत युद्ध चल रहा है पंचायती राज विभाग में। मुखिया Yogi Adityanath के सामने भी वो अपना दुखड़ा रो चुके हैं कि विभाग नहीं चल पा रहा है, और प्रशासनिक मुखिया मनोज कुमार सिंह के सामने भी नरेंद्र भूषण को हटाने के लिए वो चक्कर लगा रहे हैं। एक छत्र राज उनका इस विभाग पर कायम नहीं हो पाया। भाई इतना बड़ा विभाग है, गांव-गांव तक पहुंच है, सब कुछ है, हरियाली भी है, सम्मान भी है, खाने पीने के इंतजाम भी है, व्यवस्था ठहरने के लिए भी है, लेकिन प्रमुख सचिव ऐसा अड़ंगा लगाए हुए हैं कि कोई मामला आगे बढ़ नहीं पा रहा है। अब नरेंद्र भूषण सरकार के कितने प्रिय हैं कि मंत्री नहीं चाहते फिर भी वो बार बार अच्छे विभागों में आ जाते हैं। उन पर सरकार मेहरबान रहती है, दो चार महीना इधर उधर बैठ जाती, फिर कोई बहुत बड़ा विभाग दे देती है। बताते हैं कि उनकी छवि बहुत अच्छी है, उनका आज तक बाल बांका नहीं हुआ। जब पीडब्ल्यूडी में बहुत बड़ा तबादला घोटाला हुआ था, वहां भी वो थे, उसके बाद उनको हटा के किनारे किया गया था। इस लड़ाई में विभाग सुस्त पड़ जाए पड़ जाए, विभाग ठप हो जाए हो जाए, लेकिन देखो माल इधर उधर नहीं आना चाहिए, जो काम सही हो सही से चलेगा। अब एक नई कहानी शुरू हुई पंचायती राज में कि वहां डायरेक्टर के बजाय डीजी का नया पद सृजित करने की चल रही है कहानी। पैसा सब भारत सरकार देती है, पद ये लोग क्रिएट कर रहे हैं यहाँ, पता नहीं वहां से अनुमति है या नहीं है। नरेंद्र भूषण के मामले में ब्यूरोक्रेसी में हर कोई जानता है, सब देखता है कैसे भैया ये क्या व्यवस्था है कि इनको बार बार सरकार ले आती महत्वपूर्ण पद पे। नोएडा में तीन साढ़े तीन साल वो सीईओ रह के आए अथॉरिटी में, जो भट्ठा बैठाए थे उसको आज तक उस चीज को लोग दुरुस्त नहीं कर पाए, जो खंबा हिल गया वो सीधा नहीं हो पाया। पीडब्ल्यूडी में बदनाम होकर उनको हटाया गया तबादलों के मामले में। लेकिन योगी सरकार में छटपटी मची रही और छह महीना बीता होगा कि नरेंद्र भूषण को पंचायती राज और ऊर्जा और पारंपरिक ऊर्जा स्रोत जैसे तमाम सारे बड़े विभाग उनके हवाले कर दिए गए। अब जिसका इतिहास इस तरह का रहा हो उसको फिर बार बार आप महत्वपूर्ण विभाग दे रहे हैं, तो इससे साफ है कि सरकार ही चाहती है कि मंत्री और प्रमुख सचिव आपस में टसन बनी रहे, लड़ते रहें, इनको चैन न लेने दो। अगर चैन आ गया और कब्जा हो गया तो फिर पता नहीं क्या क्या कर ले जाएंगे। पीला गमछा के नाम से मशहूर ओम प्रकाश राजभर भले चाहे जितना लाल पीला नीला सब हो जाए, लेकिन अपने प्रमुख सचिव को नहीं हटवा पा रहे हैं। मायूसी से कई बार दरवाजे से उनको निकलते देखा गया है। तो ये हाल सहयोगी दल के सबसे ताकतवर मंत्री का है, जिसका दिल का दर्द होठों तक नहीं आ पा रहा है, लेकिन विपक्ष को कोसने में उनसे बड़ा शायद कोई लंबरदार हो। तो पावर सेंटर में अब हम समापन पर हैं और समापन पर जाते जाते आपको मुनव्वर राना के एक शेर के साथ छोड़ जाएंगे, जो सामाजिक जीवन की, जो ऊंच नीच की, जो भेदभाव की और जिम्मेदारियों की शायरी करते रहे हैं और लोगों को इसका एहसास दिलाते रहे हैं। तो सुनिएगा कि ना मैं कंघी बनाता हूँ ना मैं चोटी बनाता हूँ, गजल में आप बीती को मैं जगबीती बनाता हूँ। मैं अपने गांव का मुखिया भी हूँ, बच्चों का कातिल भी, जलाकर दूध कुछ लोगों की खातिर घी बनाता हूँ। सजा कितनी बड़ी है गांव से बाहर निकलने की, वहाँ मैं मिट्टी गूंथता था, यहाँ डबल रोटी बनाता हूँ। बस इतनी इल्तिजा है, तुम इसे बर्बाद मत करना, तुम्हें इस मुल्क का मालिक मैं जीते जी बनाता हूँ। नमस्कार।